स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत बधाई। अमृत महोत्सव के लिए देश अब तैयार है और विकास पथ को आज पीएम मोदी से एक नई दिशा मिली है। देशवासियों की आकांक्षाओं से भरा हुआ लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री मोदी के आठवें स्वतंत्रता दिवस का भाषण कुछ ऐसा ही था। स्वतंत्रता दिवस पर पीएम मोदी की स्पीच में क्या थी दस बड़ी बातें, आइए जानें। नंबर एक, कोविड 19 के खिलाफ भारत की सराहनीय लड़ाई। भारत वैक्सीन खोजने में आगे था और दुनिया में सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान भी भारत में ही चल रहा है। कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई कभी भी आसान नहीं होने वाली थी। पीएम मोदी ने हमारे डॉक्टर्स, साइंटिस्ट और फ्रंटलाइन वर्कर्स की प्रशंसा करते हुए कहा है कि कैसे उन्होंने मुश्किल स्थितियों में भी आसानी से ओवरकम किया। नंबर दो, ह्यूमन सेंट्रिक विकास। आने वाले 25 वर्ष और उसके बाद का समय भारत का विकास मानव केंद्रित मूल्यों पर आधारित होगा। भारत अब राष्ट्रीय सुरक्षा की तरह पर्यावरण सुरक्षा को उच्च प्राथमिकता देगा। पीएम मोदी ने बताया कि कैसे पर्यावरण की देखभाल विकास के ह्यूमन सेंट्रिक मॉडल की एक अहम कड़ी है और यही कारण है कि प्रधानमंत्री द्वारा नेशनल हाइड्रोजन मिशन की घोषणा बहुत महत्वपूर्ण है। इंडिया बनेगा एनर्जी आत्मनिर्भर और गैस बेस्ड तथा सर्कुलर इकोनॉमी पर होगा भारत का फोकस। नंबर तीन, 130 करोड़ भारतीय कर दिखाए। यदि चुनौतियाँ हैं तो इन चुनौतियों से पार करने की इच्छा शक्ति और कौशल भारत में है। आने वाले समय में भारतीय क्या कर सकते हैं और क्या करते रहेंगे, भारत के मैन्युफैक्चरिंग और स्टार्टअप क्षेत्र ने ये दुनिया को कर दिखाया। उन्होंने भारत के युवाओं को कैन डू जनरेशन बताया, जिनके लिए कुछ भी करना असंभव नहीं है। नंबर चार, settle for nothing less than completeness. चाहे वह बैंक खाता हो, स्वास्थ्य कवरेज, सोशल सिक्योरिटी नेट या आवास, पीएम मोदी ने सभी सरकारी योजनाओं में पूर्ण कवरेज लाने पर एक महत्वपूर्ण बात रखी। नंबर पाँच, नेक्स्ट जेन इंफ्रा से इंडिया को फ्यूचर प्रूफ बनाना है। 75 Vande Bharat trains remote areas में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए। PM Gati Shakti national master plan futuristic और लॉन्ग लास्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, नेक्स्ट जेन के लिए एक नया भारत तैयार करने के लिए। नंबर छह, रूरल इंडिया पर विशेष ध्यान। पूंजीवाद और समाजवाद से आगे बढ़कर सहकारवाद यानी कॉपरेशन को बताया विकास का रास्ता। पीएम मोदी ने फोर्टिफाइड राइस और वेयरहाउस इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने की भी बात की। नंबर सात, हर एक प्रयास महत्वपूर्ण है। हम सब उन्हें शायद भुला दें, लेकिन प्रधानमंत्री ने उन्हें याद रखा अपनी स्वतंत्रता दिवस के भाषण में। जी हाँ, लेबर्स, हॉकर्स और छोटे किसान। कृषि क्षेत्र का विकास छोटे किसान से ही होकर निकलता है। प्रधानमंत्री ने दिखा दिया कि वो खुद भी जमीन से जुड़े हुए हैं और जमीनी स्तर पर लोगों की नब्ज से जुड़े हुए हैं। नंबर आठ, नारी शक्ति को बल देना। इतिहास में पहली बार लेकर आई मोदी सरकार। अब सैनिक स्कूल में देश की बेटियों के लिए दरवाजे खुले।
नंबर नौ, जम्मू कश्मीर और लद्दाख से जो वादा किया वो निभाया जाएगा। ग्रास रूट डेमोक्रेसी को और भी बल देने के लिए सेंटर में सरकार बहुत प्रयास कर रही है। मोदी जी ने भरोसा दिलाया कि इन क्षेत्रों में डेवलपमेंट फुल स्पीड में जारी रहेगी और एक बार सही तरीके से डेलिमिनेशन हो जाने पर वहां अपने मनपसंद की सरकार चुनकर लोग लोकतंत्र को और भी शक्ति दे सकते हैं। नंबर दस, प्रगति ज्यादा, मिनिमल गवर्नमेंट। शायद ही कभी किसी नेता ने ऐसी बात कही होगी कि वो लोगों के जीवन में मिनिमम सरकार लाना चाहती हैं। उन्होंने बड़े जोर देकर कहा कि वो लोगों की जिंदगी में मिनिमल गवर्नमेंट लाना चाहते हैं। Motivational, full of inspiration and new India के न्यू विजन से भरपूर। आपको पीएम मोदी की स्पीच में सबसे अच्छा क्या लगा, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।